नमस्कार, बोल्सकाई में आप सभी का स्वागत है और मैं हूँ आपके साथ खुश्बू कोरोना से रिकवर होने के बाद भी लोगों को कई तरही की परिशानी हो रही है अगर आपको भी पोस्ट कोविड लक्षन नजर आ रहे हैं तो इन्हें हलके में नहीं लेना चाहिए दरहसल कोरोना से ठीक होने के बाद भी लोगों में थकान और कमजोरी की समस्या सबसे ज्यादा हो रही है लेकिन इसके अलावा अगर आपको तेज धरकन, ज्यादा थकान, कमजोरी, सीने में दर्द और सांस लेने में तकलीफ हो रही है तो इन समस्याओं को बिलकुल भी नजर अंदाज ना करें ये दिल के कमजोर होने के संकेत हो सकते हैं तो आईए आपको बताते हैं कुछ ऐसे लक्षन जो नजर आएं तो तुरंत अपने डॉक्टर से सरहा लेनी चाहिए धरकन भरना समान इस जिंदगी में हमें दिल की धरकन महसूस नहीं होती है लेकिन कोरोना से रिकवरी के बाद कई लोगों के धरकने तेज हो जाती हैं आप अपनी धरकनों को आसानी से महसूस कर पाते हैं अगर आपको भी ऐसे लक्षन आ रहे हैं तो आपका दिल कमजोर होने का संकेत हो सकता है ठकान और कमजोरी अगर कोरोना से रिकवरी के बाद ज्यादा कमजोरी और थकान महसूस हो रही है तो आपका दिल कमजोर हो सकता है और ऐसे संकेतों में तुरंत अपने डॉक्टर से संपर्क करें सीने में दर्द होना अगर आपको चाती में किसी तरह का दर्द हो तो इसे गंभीरता से लेना चाहिए सीने में दर्द हाट की कमजोरी से भी हो सकता है कोरोना वाइरस हमारे फेफरे और शरीर के दूसरे अंगों को प्रभावित कर रहा है जिसकी वज़ा से भी सीने में दर्द का समस्या हो सकती है सांस लेने में तकलीफ होना कोरोना से रिकवर होने के बाद भी आप कुछ दिनों तक अपना ऑक्सिजन लेवल चेक करते रहें कई बार बाद में भी कोरोना वाइरस का इफेक्ट हमारे दिल पर पड़ सकता है जिससे सांस लेने में तकलीफ हो सकती है इस वीडियो में फिलाल इतना ही इसी तरह की तमाम जानकारियों के लिए जुड़े रहें हमारे साथ